Hello friends, welcome back to Gopal Study Point. Friends, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Gopal Study Point में एक बार फिर से पुनः स्वागत करता हूं। और फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो सेशन में हम लेकर आए हैं मैथमेटिक्स के Practice Set नंबर 8 का। और फ्रेंड्स, हमने 7 प्रैक्टिस सेट्स को ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। यदि आपने अभी तक उन सभी प्रैक्टिस सेट को नहीं देखा है तो सिंपली आप अपने स्क्रीन को जैसे टच करेंगे तो टॉप राइट कॉर्नर पर आपको इस टाइप का एक आई का बटन दिखाई देगा। उस आई के बटन को प्रेस करके आप इससे पहले के 7 प्रैक्टिस सेट को देख सकते हैं, अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। फ्रेंड्स, यदि आपने इन सभी प्रैक्टिस सेट को फॉलो कर लिया है, यानी कि इन सभी को एक बार देख लिया है, तो मैं उम्मीद कर सकता हूं कि फ्रेंड्स कोई भी क्वेश्चन आपका एग्जाम में गलत नहीं होगा, क्योंकि फ्रेंड्स हमने इन सभी प्रैक्टिस सेट में एकदम सिलेक्टिव क्वेश्चंस को लिया है और शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से हल किया है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप इन सभी को एक बार देख लेंगे और अपनी तैयारी को बेहतर बनाएंगे। फ्रेंड्स, यदि आप चैनल पर नए हैं और अभी तक नहीं जुड़ पाए हैं तो जल्दी से जल्दी चैनल को subscribe कर लें और साथ के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, सो दैट फ्रेंड्स आपकी कंटिन्यूटी बनी रहेगी, आपको हर एक वीडियो टाइम से मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट कर लेते हैं आज का video session. So question number 1 है, दो संख्याओं में से बड़ी संख्या का दुगना छोटी संख्या के 5 गुने से 3 ज़्यादा है तथा बड़ी संख्या के 4 गुने और छोटी संख्या के 3 गुने का जो योग है वो कितना है, 71 है। तो वे संख्याएं क्या है। फ्रेंड्स, इस टाइप का जब भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको एक्स वाई मान करके नहीं करना है, क्योंकि फ्रेंड्स यदि आप एक्स वाई मान करके चेक करते हैं तो फ्रेंड्स आपका क्वेश्चन का जो आंसर है वो काफ़ी लंबा हो जाता है, यानी कि आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगता है क्वेश्चन का आंसर निकालने में। सो फ्रेंड्स, यदि आपको टाइम बचाना है तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए क्वेश्चन को आपको ऑप्शन साइड से सोल्व करना है। सो फ्रेंड्स, देख लेते हैं किस प्रकार से हम इसको जल्दी से जल्दी सोल्व कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे जिस ऑप्शन में कंडीशन फर्स्ट एप्लीकेबल होती है उसी ऑप्शन में हम कंडीशन सेकंड को एप्लीकेबल करके देखते हैं। यदि दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है तो वही उसका हो जाएगा आंसर। तो जल्दी से जल्दी क्वेश्चन का निकालने का यही सबसे सिंपल तरीका है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देखेंगे क्वेश्चन में क्या दिया है कि बड़ी संख्या का दुगना छोटी संख्या के 5 गुने से 3 ज़्यादा है। तो बड़ी संख्या का दुगना सपोज मैं ऑप्शन 1 लेता हूं तो यहाँ पर आप देखेंगे जो ऑप्शन 1 है इसमें आप देखेंगे कि बड़ी संख्या का दुगना कर देता हूं तो दुगना हो जाएगा हमारा 86 और छोटी संख्या के 5 गुने से कितना ज़्यादा है, 3। तो छोटी संख्या हमारी 8 है, 8 का 5 गुना कितना होगा फ्रेंड्स, 40, 40 में 3 जोड़ेंगे 43। तो ये दोनों आपस में बराबर नहीं हो रहे हैं तो इसका मतलब ऑप्शन 1 हमारा नहीं होगा। इसी तरह से ऑप्शन 2 को देख लेते हैं। ऑप्शन 2 में क्या है, बड़ी संख्या का दुगना, तो बड़ी संख्या का दुगना होगा 22 और 22 होगा और छोटी संख्या का 5 गुना कितना होगा, 45। तो ये तो आपस में ही बराबर नहीं होंगे, तो ऑप्शन बी भी हमारा सेटिस्फाई नहीं करेगा। अभी फ्रेंड्स हम देखते हैं नेक्स्ट ऑप्शन को।
नेक्स्ट ऑप्शन है फ्रेंड्स हमारा कि जो 14 है, 14 का क्या करेंगे डबल, तो 14 का डबल कितना होगा फ्रेंड्स 28 होगा। और क्या होगा, छोटी संख्या का पाँच गुना, तो 5 का पाँच गुना कितना हुआ 25, और इसमें तीन अधिक है तो इतना ये हो जाएगा 28। तो आप देखेंगे ये हमारी पहली कंडीशन इसमें सेटिस्फाई कर गई है। तो अभी इसमें दूसरी कंडीशन को एक बार देख लेते हैं और फिर वही हो जाएगा इसका आंसर। तो दूसरी कंडीशन हमारी क्या है, फर्स्ट हमारी सेटिस्फाई हो गई है ऑप्शन सी में। अभी सेकंड कंडीशन क्या है कि बड़ी संख्या के चार गुने, तो बड़ी संख्या का क्या होगा चार गुना, तो बड़ी संख्या का चार गुना यानी कि 14 का फोर टाइम्स कितना होगा 56 होगा। छोटी संख्या के तीन गुने का योग, और छोटी संख्या का तीन गुना कितना होगा फ्रेंड्स 15 होगा, और इनका योग कितना होना चाहिए 71। तो देखिए 71 हो रहा है क्या, यस 71 हो रहा है। तो इसका मतलब क्या है, हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा friends option number C. So friends आपने देखा कि हमने क्वेश्चन को कितना जल्दी से जल्दी किया है, क्योंकि इसमें आपकी कैलकुलेशन बचने वाली है। जब भी इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आपको ऑप्शन साइड से करना है, सो that आप जल्दी से जल्दी क्वेश्चन का आंसर निकाल पाएंगे और अपना टाइम मैनेज कर पाएंगे। क्योंकि फ्रेंड्स यदि आप क्वेश्चनों का टाइम बचा लेते हैं तो उस टाइम का यूज़ आप नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले यहाँ पर आप वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन देख सकते हैं, मैंने किस प्रकार से इसको सोल्व किया है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हमने इस वीडियो में लिया है और मैं उम्मीद करूंगा कि आपको ये सभी क्वेश्चंस अच्छे लगेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यदि two to the power two n minus one is equal to one upon eight की पावर है एन माइनस थ्री, तो तब एन की वैल्यू क्या होगी। एक सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को किस प्रकार से हमें सिंप्लीफाई करना है, तो सबसे पहले आप यहाँ पर देखेंगे हमें क्या दिया है फ्रेंड्स, यहाँ पर दिया है कि टू की power two n, two n minus one दिया है, two n minus one is equal to क्या होगा वन बाई एट। तो फ्रेंड्स जो वन बाई एट है इसको मैं लिख सकता हूँ टू की पावर थ्री, और टू की पावर थ्री लिखूंगा तो टू की पावर थ्री के ऊपर क्या है यहाँ पर एन माइनस थ्री है। तो इस तरह से मैं एट को टू की पावर थ्री के रूप में लिख सकता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखेंगे जब भी किसी संख्या के पावर के ऊपर पावर चढ़ी होती है तो उनकी आपस में मल्टीप्लाई हो जाती है, तो इस थ्री की मल्टीप्लाई इसके अंदर हो जाएगी। तो आप यहाँ पर देखेंगे, और इसको यदि मैं ऊपर लेके जाता हूँ तो इसको किस तरह से लिख सकता हूँ, आप यहाँ पर मैं इसको सिंप्लीफाई करके लिख देता हूँ। तो टू की पावर क्या होगा two n minus one is equal to, ये टू की पावर जो माइनस थ्री थी तो वो इधर आ जाएगी, क्योंकि ऊपर जाने पर क्या हो जाती है माइनस हो जाती है पावर। तो यहाँ पर था हमारा एन माइनस थ्री। आपको बहुत ही अच्छे से एक एक स्टेप मैं क्लियर करता हुआ चलूँगा। तो यहाँ पर देखेंगे इस थ्री की मल्टीप्लाई मैं अंदर कर दूंगा। तो अभी आप देखेंगे ये जब भी किन्हीं दो संख्याओं के बेस आपस में क्या होते हैं बराबर होते हैं, तो उनकी पावर भी आपस में बराबर लिख देते हैं। तो यहाँ पर हमारा होगा टू एन माइनस वन is equal to क्या होगा, माइनस थ्री के अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थ्री एन और यहाँ हो जाएगा माइनस माइनस प्लस यानी कि नाइन। तो इस तरह से यहाँ पर आप देखेंगे ये जो थ्री एन है वो इधर जाएगा और इस वन को मैं इधर भेज देता हूँ, तो माइनस थ्री इधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, माइनस वन इधर प्लस का हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर आ जाएगा फाइव एन और यहाँ पर हो जाएगा टेन। तो फाइव एन is equal to क्या होगा हमारा, फाइव एन is equal to कितना होगा, वो होगा टेन। तो फाइव से टेन कट जाएगा टू टाइम्स, तो इस तरह से एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू आ जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गया होगा। फ्रेंड्स बहुत ही आसान क्वेश्चन है, तो इस तरह से इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अप्रोच करेंगे। यहाँ पर वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन का सॉल्यूशन देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सिंप्लीफाई करना है सेम क्वेश्चन, मतलब इसी टाइप का एक सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन एक और मैंने लिया है। सो फ्रेंड्स इस टाइप का क्वेश्चन क्या है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है इस टाइप के क्वेश्चन में, क्योंकि ये भी बहुत ही आसान क्वेश्चन होते हैं। लेकिन यदि आपने इसका शॉर्टकट मेथड सीख लिया तो इस टाइप का क्वेश्चन आपका कभी भी गलत नहीं होगा। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में क्या दिया है कि six to the power one by two into six to the power one by four into six to the power one by eight और अप टू इन्फिनिटिव तक इसकी वैल्यू दी गई है। सो फ्रेंड्स हमें निकालना है इसकी मल्टीप्लिकेशन का मान, यानी कि इनकी गुणा का मान क्या होगा। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले हम मान लेते हैं कि ये जो वैल्यू है, ये जो यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू है, इस वैल्यू को मैं मान लेता हूँ सपोज x है। क्या मान लेता हूँ, सपोज हमारी x है। तो अभी मैं दोनों साइड का क्या करता हूँ, दोनों साइड का मैं स्क्वायर करता हूँ। तो जैसे मैं दोनों साइड का मैं स्क्वायर करूँगा तो यहाँ होगा x square is equal to क्या होगा, तो फ्रेंड्स ये होगा सिक्स की power one by two into six की power one by four into six की पावर वन बाई एट और अप टू यहाँ पर होगा इन्फिनिटिव तक, और इसका क्या हो जाएगा, यहाँ पर स्क्वायर हो जाएगा। और जैसे स्क्वायर करता हूँ तो किसी भी संख्या का यदि स्क्वायर करते हैं तो उसकी पावर में डायरेक्टली उसकी मल्टीप्लाई हो जाती है, यानी कि वन बाई टू की मल्टीप्लाई टू में होगी, इसी तरह से वन बाई फोर की मल्टीप्लाई टू में होगी, वन बाई एट की टू में होगी। तो इस तरह से जब हम टू की मल्टीप्लाई वन बाई टू में करेंगे तो टू से टू कट जाएगा, यानी कि इसकी पावर क्या होगी, दो से यानी कि कटती चली जाएगी। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो एक्स स्क्वायर बराबर क्या होगा, यहाँ पर हो जाएगा सिक्स इंटू सिक्स की पावर क्या होगा, टू से फोर कटेगा वन बाई टू आ जाएगा। इसी तरह से सिक्स की पावर टू से एट कटेगा तो वन बाई फोर हो जाएगा। तो इस तरह से अप टू क्या हो जाएगा, इन्फिनिटिव। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखेंगे हमने इसकी वैल्यू क्या मानी थी, एक्स मानी थी। तो x square is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पर सिक्स इंटू क्या आ जाएगा एक्स, और इस एक्स से ये एक्स की पावर एक कट जाएगी। तो इस तरह से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी, सिक्स आ जाएगी। तो फ्रेंड्स इसका मान हो जाएगा सिक्स, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर होगा। फ्रेंड्स यदि आपको नहीं समझ आ गया तो इसको मैं एक बार और बता देता हूँ सो that आपको एकदम क्लियर हो जाए। यहाँ पर मैंने सॉल्यूशन दिया है। सबसे पहले मैंने क्या किया, इसको इस वैल्यू को x के इक्वल रख लिया है।
अभी यहाँ पर क्या किया है, x के इक्वल रखने पर दोनों साइड का मैंने क्या कर दिया, स्क्वायर कर दिया। जैसे दोनों साइड का स्क्वायर करते हैं तो आपको पता होगा कि यदि मैं सिक्स की पावर वन बाई टू है और यदि मैं इसका स्क्वायर करता हूँ तो मैं इसको इस तरह से लिख देता हूँ सिक्स की power one by two into two, तो इस टू से ये टू कट जाता है, तो इसलिए यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर सिक्स आएगा। फिर अगेन वन बाई फोर में टू की मल्टीप्लाई करेंगे तो वन बाई टू आएगा। इसी तरह से फिर वन बाई एट में करेंगे टू की तो वन बाई फोर आएगा। तो अभी आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ से यहाँ तक की जो वैल्यू है, यहाँ मैंने क्या मान रखी थी, ये x मान रखी थी, तो इस वैल्यू का मान यहाँ पर x रख दिया और इस x से ये x की दो पावर कट गई, तो इस तरह से x की जो वैल्यू आई वो कितनी आई, सिक्स आ गई। तो हमारा ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अप्रोच करेंगे फ्रेंड्स। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है सिंप्लीफिकेशन का ही क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बहुत ही यानी कि अक्सर इस टाइप के क्वेश्चन आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं और मैंने सिलेक्टिव क्वेश्चंस को लिया है सो that friends आपकी बेहतर तैयारी हो सके। सो क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन है जो ये दिया है सिंप्लीफिकेशन का, x by b by x by c, यानी कि x to the power c, x की पावर b है और x की पावर c है और उसकी होल पावर a है। इसी तरह से ये सीरीज चलती हुई जा रही है। तो फ्रेंड्स इस टाइप के क्वेश्चन को करने का क्या सिंपल मेथड होगा, क्या तरीका होगा, वो आपको समझना है। सो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को हम किस प्रकार से कर पाएंगे, तो आप यहाँ पर देखेंगे कि मैंने अभी आपको बताया था कि जब भी सपोज x की पावर b है और इसकी पावर मैं a लिख देता हूँ, तो पावर के ऊपर यदि पावर आ रही है तो उनकी आपस में क्या हो जाती है, मल्टीप्लाई। तो उसको लिख सकता हूँ x की पावर बी ए, क्या लिख सकता हूँ, x की पावर बी ए मैं लिख सकता हूँ। तो यही कंसेप्ट हमें यूज़ करनी है इसमें। तो यहाँ पर देखेंगे x की पावर b है और उसकी पावर ऑल a है, तो उसको लिख सकते हैं x की पावर बी ए आ जाएगा और इसी तरह से x की पावर यहाँ पर क्या आ जाएगा, c आ जाएगा इंटू, इसी तरह से b की मल्टीप्लाई हो जाएगी, x की पावर सी बी आ जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा x की पावर ए बी। इसी तरह से इसमें हो जाएगा तो यहाँ आ जाएगा x की पावर ए सी और अपॉन यहाँ पर हो जाएगा x की पावर बी सी। तो आप देखेंगे यहाँ पर सी बी है, यहाँ पर बी सी ऐसे ही कट गया टर्म, और इस टर्म से आपकी ये टर्म कट गई, इस टर्म से आपकी ये टर्म कट गई। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इसकी जो वैल्यू हो गई वो आ गई कितनी, वन। क्या आ गई फ्रेंड्स, वन आ गई। आप इस तरह से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि वन। इसका टोटल वैल्यू कितनी आएगी, वन आएगी। सो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको समझ आ गया होगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर वीडियो को पॉज करके आप क्वेश्चन का आंसर देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन है friends 0.6 bar plus 0.7 bar plus 0.8 bar का मान होगा। फ्रेंड्स जब भी किसी संख्या के ऊपर यदि मैं बार लगा देता हूँ तो उसका मतलब होता है उसका रिपीटेशन हो रहा है, यानी कि वो संख्या बार बार लिखी जा रही है। तो यदि कोई संख्या का रिपीटेशन हो रहा है, बार बार लिखी जाती है, तो उसके ऊपर हम क्या लगा देते हैं, बार लगा देते हैं। और इस टाइप का यदि बार वाला क्वेश्चन आपका पूछा जाता है तो उसको सोल्व करने का सिंपल और शॉर्टकट मेथड क्या होता है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर देखेंगे जैसा कि हमारा क्या है, पॉइंट सिक्स बार है, तो पॉइंट सिक्स बार को मैं लिख लेता हूँ। पॉइंट सिक्स बार का पॉइंट हटाएंगे और सिक्स बार को लिखेंगे सिक्स और इसके बाई कर देंगे नाइन। जब बार को हटाएंगे नाइन से डिवाइड करेंगे और पॉइंट को हटाएंगे, प्लस क्या है सेवन में क्या होगा, पॉइंट को हटाएंगे सेवन लिखेंगे और जो बार है इसकी जगह मतलब इसके इसको हटाने के बाद नाइन लिख देते हैं। जब भी बार को हटाया जाता है तो नाइन से डिवाइड किया जाता है, ये आपको याद रखना है। इसी तरह से इस संख्या में क्या हो जाएगा, एट बाई नाइन हो जाएगा। तो अभी आप यहाँ पर देखेंगे हमारे सभी क्या हैं, डिनोमिनेटर यानी कि हर जिसको हम बोलते हैं उसकी जो वैल्यू है वो क्या है, समान है। और यदि डिनोमिनेटर की वैल्यू समान होती है तो जो न्यूमरेटर में यानी कि जो अंश में जो वैल्यू होती है वे आपस में डायरेक्टली जुड़ जाती है। तो यहाँ पर जैसे जोड़ेंगे तो आप देखेंगे सिक्स प्लस नाइन यानी कि thirteen plus eighty eight is equal to कितना होगा फ्रेंड्स, ट्वेंटी वन। तो ट्वेंटी वन अपॉन क्या आ जाएगा, नाइन। तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारी ट्वेंटी वन अपॉन नाइन। तो अभी फ्रेंड्स यहाँ पर ट्वेंटी वन अपॉन नाइन नहीं है तो इसका मतलब इससे हम इसको कट करेंगे। तो नाइन से इसको कट करेंगे तो आ, कितना चलेगा, नाइन टू जा कितना होगा फ्रेंड्स, एटीन होगा, और पॉइंट लगा के जीरो बढ़ाएंगे तो थ्री आएगा, तो थर्टी हो जाएगा। तो नाइन नाइन आपका थ्री जा कितना होगा, सत्ताईस होगा, नौ तीन सत्ताईस होगा। तो फिर अगेन तीन बचेगा, फिर जीरो बढ़ेंगे, फिर तीन आएगा, अगेन थ्री आएगा। तो इस तरह से ये सीरीज बढ़ता चला जाएगा। और अभी मैंने कुछ देर पहले आपको बताया था, जब भी अंकों का रिपीटेशन होता है तो उस अंक का रिपीटेशन को हम क्या लिखते हैं, बार के रूप में लिख देते हैं। यानी कि टू पॉइंट और थ्री का रिपीटेशन हो रहा है तो थ्री के ऊपर क्या लिख देंगे, बार, यानी कि टू पॉइंट थ्री बार इसका हो जाएगा आंसर, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर होगा। मैं समझता हूं एकदम कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर आप सॉल्यूशन देख सकते हैं। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्या है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, और ये फ्रेंड्स Super TET में क्वेश्चन पूछा गया था। तो यानी कि Super TET यानी कि टीचिंग रिलेटेड जितने भी एग्जाम्स होते हैं उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही अच्छा वीडियो है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखेंगे क्वेश्चन क्या है। सो क्वेश्चन है one seven one five point two seven one में सात के स्थानीय मानों का अंतर है। तो इस तरह से इसमें क्या दिया है फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देखेंगे पॉइंट वालों में किस प्रकार से यानी कि स्थानीय मान निकाला जाता है। सिंपल में आपको कंसेप्ट क्लियर होगा, लेकिन यदि पॉइंट में आपको कोई भी थोड़ा सा भी डाउट है, संशय है, तो वो आज दूर हो जाएगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखेंगे पॉइंट का किस तरह से स्थानीय मान निकाला जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पर जो दी गई संख्या होती है फ्रेंड्स, यहाँ पर जो भी संख्या दी गई होती है पॉइंट में, तो पॉइंट वालों के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले संख्या हम इस तरह से लिख लिया, सपोज one seven one five point two seven one, यहाँ पर इस टाइप से है। तो यहाँ पर सेवन की वैल्यू निकालनी है, तो सबसे पहले जो पॉइंट वाली संख्या है, पॉइंट वाली संख्या में जो सेवन होता है उसकी जगह सेवन लिखेंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखेंगे जो पॉइंट है पॉइंट की जगह पॉइंट, और जो यहाँ पर जो संख्या है उसकी जगह हम क्या लिख देते हैं, जीरो लिख देते हैं। तो ये मान हो गया आपका पॉइंट सेवन वाले का, यानी कि पॉइंट वाले का सेवन जो आया है उसकी वैल्यू हो गई पॉइंट जीरो सेवन। इसी तरह से इसमें जो सेवन की क्या स्थानीय मान होगा तो उसके लिए क्या करते हैं, सेवन के नीचे सेवन लिख लेते हैं और बाकी जो संख्या होती है उसकी जगह क्या लिख लेते हैं, जीरो लिख लेते हैं। और अभी हमें इसका क्या करना है, अंतर, तो सेवन हंड्रेड में से पॉइंट जीरो सेवन को माइनस कर दीजिए। तो जैसे माइनस करते हैं तो कितना आएगा, six nine nine point nine three, six nine nine point nine three, जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। सो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इस टाइप का अक्सर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है क्योंकि पॉइंटों में थोड़ा सा कन्फ्यूजन होने के कारण बहुत से स्टूडेंट्स क्या है ना गलत कर पाते हैं। तो मैं उम्मीद करूँगा कि आ, आपका क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अप्रोच करेंगे, यहाँ पर वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन का सॉल्यूशन देख सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि दो भिन्नों का गुणनफल दिया है चौदह बटे पंद्रह और उनका भागफल दिया है पैंतीस बटे चौबीस, तो बड़ी संख्या यानी कि बड़ी भिन्न का मान हमें बताना है। ऐसे टाइप के क्वेश्चंस को हम एकदम शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से करेंगे और बहुत ही जल्दी से इसका क्वेश्चन का आंसर निकाल पाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस टाइप का यदि क्वेश्चन दिया जाता है कि जब भी गुणनफल और भागफल की वैल्यू पूछी दी गई है और बड़ी संख्या पूछी गई है, बड़ी भिन्न पूछी गई है, तो उस क्वेश्चन को करने का तरीका होता है कि उसको हम क्या करेंगे, अंडर रूट के अंदर लिखेंगे। तो जो गुणनफल होगा, जो गुणनफल होगा उस गुणनफल में भागफल की क्या कर देते हैं, गुणा कर देते हैं। बस यही होगी हमारी शॉर्ट ट्रिक। जब भी बड़ी संख्या पूछी जाती है, ये किसके लिए है, ये फॉर्मूला है बड़ी भिन्न के लिए, यानी कि बड़ी भिन्न यदि निकालनी है। तो फ्रेंड्स देखिए किस तरह से इस क्वेश्चन को बहुत ही आसान वे में एकदम बहुत फास्ट करेंगे। तो यहाँ पर गुणनफल कितना है, चौदह बटे पंद्रह दिया है, और इंटू यहाँ पर भागफल जो दिया है वो दिया है कितना, पैंतीस बटे चौबीस दिया है, पैंतीस बटे चौबीस। सो फ्रेंड्स आप इसको कट कीजिए, टू से कट करेंगे तो कितना होगा, दो सत्ते चौदह सात आएगा, और दो से इसको कट करेंगे कितना आएगा, बारह आएगा। इसी तरह से इसको तीन से पा, पाँच से कट करेंगे तो पाँच तिया पंद्रह और पाँच सत्ते पैंतीस आएगा। सात के साथ में मल्टीप्लाई फोर्टी नाइन, तीन की बारह में मल्टीप्लाई थर्टी सिक्स। तो इस तरह से यहाँ पर आएगा अंडर रूट में आपका आ जाएगा forty nine upon thirty six, और फोर्टी नाइन का होगा जो अंडर रूट वो कितना होगा, सेवन होगा, और थर्टी सिक्स का कितना होगा, सिक्स होगा। तो इस तरह से सेवन बाई सिक्स इसका आंसर हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर होगा। फ्रेंड्स आप समझ सकते हो कि कितना आसान वे में और कितना जल्दी से जल्दी हमने इस क्वेश्चन को कर लिया है, क्योंकि फ्रेंड्स ये शॉर्ट ट्रिक का यदि आप यूज़ करेंगे तो बहुत ही जल्दी से जल्दी क्वेश्चन को हल कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ आ गया होगा, और यदि आपको समझ आ गया है तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स इस चैनल पर हम हर एक क्वेश्चन का एकदम शॉर्टकट मेथड लेकर के आते हैं, सो दैट फ्रेंड्स आपका एग्जाम में बहुत समय बच जाए, यानी कि आपका काफ़ी टाइम सेव हो जाए, सो दैट उस टाइम का आप किसी दूसरे क्वेश्चन को सोल्व करने में लगा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट इसको देख लेते हैं, इसका यानी कि जो हमने शॉर्ट ट्रिक किया है। तो यहाँ पर मैंने इस क्वेश्चन को हल किया है। जब भी बड़ी भिन्न पूछा जाता है तो उस समय हमारी जो शॉर्ट ट्रिक होगी ये होगी अंडर रूट गुणनफल इंटू भागफल। लेकिन फ्रेंड्स इसी टाइप का यदि छोटी भिन्न पूछ लिया जाए तो तब आपको क्या करना है, तो छोटी भिन्न के लिए क्या करेंगे, अंडर रूट जो गुणनफल है उसको हम क्या करेंगे, भाग करेंगे किससे, भागफल से, बस हमारी छोटी भिन्न निकल आएगी। यदि सेम टाइप का क्वेश्चन हो और इसी टाइप में यदि पूछ लिया जाए कि छोटी भिन्न क्या होगी, तो उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पर भागफल आ जाएगा, यहाँ पर क्या आ जाएगा, भाग का निशान आ जाएगा। और भाग के निशान के लिए यदि मैं सेम वैल्यू पुटअप करना चाहूँ तो सेम वैल्यू में यहाँ पर आप देखेंगे सेम वैल्यू पुटअप की और यहाँ पर भाग में लिखा, और भाग को जब गुणा में चेंज करते हैं तो फ्रेंड्स ये जो डिजिट है यानी कि ये जो भिन्न है वो आपस में उलट जाती है, यानी कि जो उसका हर है वो अंश हो जाता है और जो अंश है वो हर हो जाता है। तो यहाँ पर इसको उल्टा कर देंगे, उसको सिंप्लीफाई करेंगे तो इस तरह से हमारा राइट आंसर निकल पाएगा। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको समझ आ गया होगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और एकदम सिंपल क्वेश्चन है। सो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखेंगे कि किसी गोले की त्रिज्या जिसका आयतन और क्षेत्रफल क्या हो, बराबर हो, यानी कि उस गोले की हमें त्रिज्या बतानी है जिसका आयतन यानी कि आपका जो वॉल्यूम दिया है और वो जो एरिया दिया है, गोले का जो वॉल्यूम है वो बराबर है किसके, एरिया के। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को करने का सिंपल तरीका है, आपको इनके दोनों के फॉर्मूले का पता होना चाहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर गोले का यदि आयतन का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, four by three pi r cube ये होता है हमारा। और जो एरिया होता है गोले का वो कितना होता है, चार पाई आर स्क्वायर, यानी कि फोर पाई आर स्क्वायर ये होता है। तो आप देखेंगे फोर पाई से यहाँ पर फोर पाई कट जाएगा और आर स्क्वायर से एक यानी कि क्यूब कटेगा तो वन आ जाएगा इसमें। तो यहाँ पर आर की जो वैल्यू होगी, ये जो तीन है वो दूसरी तरफ जाके मल्टीप्लाई में चला जाएगा। तो आर की वैल्यू कितनी आएगी फ्रेंड्स, यहाँ पर आएगी तीन, और तीन क्या आएगी, ये आएगी तीन यूनिट। क्या आएगी, तीन यूनिट। तो इस तरह से आर का जो मान होगा वो होगा कितना, तीन यूनिट, जो कि आपका ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर होगा। फ्रेंड्स मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ आ गया होगा।
यहाँ पर वीडियो को पॉज करके आप क्वेश्चन का आंसर देख सकते हैं। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और क्वेश्चन है फ्रेंड्स, दो लंबवर्तीय शंकुओं की ऊंचाइयों का अनुपात दिया है कितना, पच्चीस अनुपात चौंसठ, और उसके व्यास का अनुपात दिया है चार अनुपात पाँच, तो उनके अनुपातों का यानी कि आयतनों का अनुपात बताना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर भी हमें पता होना चाहिए कि जो लंबवर्तीय शंकु होते हैं उसका आयतन क्या होता है। तो लंबवर्तीय जो शंकु होते हैं उसका आयतन होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच। क्या होता है फ्रेंड्स, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच। लेकिन उससे पहले आपको समझना है कि फ्रेंड्स जब भी शंकुओं की जो व्यासों का जो अनुपात दिया है, फ्रेंड्स यहाँ पर क्या दिया है, व्यास का अनुपात दिया है, तो यदि व्यास का जो अनुपात होता है वही अनुपात उनकी त्रिज्याओं का होता है। क्या फ्रेंड्स, जो व्यास का अनुपात होता है वही त्रिज्या का अनुपात होता है। तो इसका मतलब जो त्रिज्या का अनुपात होगा आर वन अनुपात are to, तो उसकी वैल्यू भी क्या होगी हमारी फोर अनुपात यानी कि चार अनुपात पाँच ही होगी। तो इस कंसेप्ट का हम यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स आयतन का अनुपात क्या होगा, मैंने अभी आपको बताया कि एक बटे तीन पाई आर वन स्क्वायर और यहाँ पर एच वन लिखेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स पहले शंकु के लिए हम लिखेंगे एक बटे तीन pi R one square H one, और इसी तरह से दूसरे शंकु के लिए करेंगे एक बटे तीन pi R two square H two. क्या करेंगे, R two square H two. तो एक बटे तीन से एक बटे तीन पाई से एक बटे तीन पाई कट जाएगा, तो R one upon R two का स्क्वायर होगा, H one into H two होगा। तो फ्रेंड्स इनकी वैल्यू यहाँ पर पुटअप कर दीजिए और इसका आंसर निकल आएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखेंगे कि R one by R two कितना दिया है, यहाँ पर दिया चार अनुपात पाँच, तो चार अनुपात पाँच की वैल्यू पुटअप करेंगे और एच वन एच टू की वैल्यू पुटअप कर देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं इनकी वैल्यू लिख देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि चार बटे पाँच का क्या होगा, होल स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि इनका स्क्वायर है, और इंटू यहाँ पर दिया है पच्चीस बटे चौंसठ। क्या दिया है फ्रेंड्स, पच्चीस बटे चौंसठ। तो चार का स्क्वायर क्या होगा, सोलह, और पाँच का स्क्वायर होगा पच्चीस, और इंटू इसी तरह से पच्चीस बटे चौंसठ। तो पच्चीस से हमारा पच्चीस कटेगा, सोलह से कटेगा फोर टाइम्स, तो कितना आएगा वन बाई फोर। तो इस तरह से फ्रेंड्स इसका जो अनुपात आएगा वो आएगा, उसकी वैल्यू आएगी फ्रेंड्स एक अनुपात चार। क्या आएगी फ्रेंड्स, एक अनुपात चार, जो कि आपका ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको समझ आ गया होगा। यहाँ पर आप वीडियो को पॉज करके इसका क्वेश्चन का आंसर देख सकते हैं, मैंने किस प्रकार से सोल्व किया है। सबसे पहले इनके आयतनों का अनुपात लिख लिया है, तो यहाँ से सेम इसको करने के बाद में R one by R two का स्क्वायर होगा, H one by H two, दोनों की वैल्यू पुट अप कर ली है और इसको सिंप्लीफाई किया है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन है ए, बी और सी ने एक कार 2080 रुपये में किराए पर ली, यानी कि तीन है, तीन व्यक्ति हैं और तीनों ने एक कार को कितने रुपए में लिया किराए पर, 2080 रुपये में किराए पर लिया। और इसी क्रम से 14 घंटे, 16 घंटे और 22 घंटे प्रयोग में लिया, यानी कि क्रम से दिया है तो इसका मतलब क्या है कि ए ने जो यूज़ किया वो 14 घंटे यूज़ किया, बी ने जो यूज़ किया वो 16 घंटे यूज़ किया और सी ने जो यूज़ किया वो 22 घंटे यूज़ किया। तो हमें बताना है कि सी को कितना देना पड़ेगा, यानी कि जो उन्होंने किराए पर लिया था टोटल वैल्यू कितनी थी 2080, तो उसमें से हमें बताना है कि सी को कितना देना पड़ेगा, यानी कि कितना खर्च करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स जब भी इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है और किसी एक पर्टिकुलर के विषय में पूछा जाता है तो उसके लिए हमें क्या करना होता है कि जो सी का जो भाग होता है वो क्या होगा, जो हमारा टोटल वैल्यू होती है 2080, तो इसमें सी का भाग की गुणा करते हैं और सी का भाग क्या है, यहाँ पर 22 है और यहाँ पर लिख देंगे इन तीनों का टोटल, इन तीनों का टोटल। तो इन तीनों का टोटल कितना होगा, 14 प्लस 16 प्लस 22, 14 प्लस 16 प्लस 22। तो यहाँ पर कितना आएगा 2080। मैं इसको अच्छे से लिख देता हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर आएगा आपका 2080 इंटू ट्वेंटी टू और जो हमारा 14 प्लस 16 प्लस 22 ये आ जाएगा हमारा 52। कितना आएगा 52। 52 से यहाँ पर काटेंगे 4 टाइम्स यानी कि 40 आएगा और 40 की 22 में मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आएगा 880। कितना आएगा फ्रेंड्स 880। तो 880 क्या होगा, इसका आंसर होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे इसका ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको समझ आ गया होगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन को बहुत ही जल्दी से जल्दी आप कर सकते हैं। यहाँ पर वीडियो को पॉज करके सॉल्यूशन देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स इस तरह से हमने इस वीडियो सेशन में 10 क्वेश्चनों के ऊपर डिस्कस किया है और 10 के 10 क्वेश्चंस जो हैं ये बहुत ही सेलेक्टिव क्वेश्चंस हैं। सो मैं उम्मीद करूंगा कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो फ्रेंड्स इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में इस वीडियो को व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप पर शेयर कर दीजिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ के साथ बेल आइकन को यानी कि घंटी के निशान को भी आप प्रेस कर लें सो that आपका कोई भी सिंगल वीडियो मिस ना हो। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो सेशन में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो और इसी शुभकामना के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम and thanks for watching this video.